Hello everyone, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Akshay Kumar और आप देख रहे हैं Sedative Doctor। तो आज के इस वीडियो में हमारे डिस्कशन का टॉपिक होने जा रहा है Psoriasis, जो कि एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और बहुत ही कॉमन skin disease है, एक चर्म रोग है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी Psoriasis के बारे में जानेंगे बिल्कुल आसान भाषा में, जिससे कि आप बिल्कुल आसानी से समझ सके। अगर आप एक मेडिकल टर्म्स नहीं भी जानते हैं तो भी आप अच्छे से समझ सकेंगे कि Psoriasis क्या होता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये Psoriasis क्यों होता है, ये कैसे होता है, इस Psoriasis के क्या-क्या लक्षण देखने को मिल सकते हैं पेशेंट में, ये आगे चलकर और कौन-कौन सी बीमारियों में तब्दील हो सकता है, बदल सकता है, और अंत में इस Psoriasis का क्या इलाज संभव है। आज इन्हीं सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन करेंगे। पिछले काफ़ी दिनों से मैं बिल्कुल इरेगुलर था अपने चैनल पर, टाइम टू टाइम वीडियोस नहीं आ रही थी, बट अब वो सारी वीडियोस टाइम टू टाइम आएंगी, ठीक है। जो भी टॉपिक्स है उस पर डिस्कशन रेगुलरली चलता रहेगा। तो चलिए आज के टॉपिक पर आते हैं, Psoriasis. Psoriasis जो है हमारा, ये एक skin disease है, ये एक चर्म रोग है और बहुत ही कॉमन है। सबसे पहला बात कि ये Psoriasis एक क्रोनिक कंडीशन है। क्रोनिक कंडीशन क्या होता है वो समझिए, मैंने पहले भी अपने वीडियोस में बताया है क्रोनिक मतलब, फिर से समझिए एक बार। एक्यूट और क्रोनिक दो तरह की बीमारियां होती हैं। एक ऐसा बीमारी जो कि हमारे मरीज के शरीर में अचानक से उत्पन्न हो जाए, अचानक से हमें दिखे वो बीमारी, उसे हम एक्यूट बीमारी कहते हैं। और ये एक्यूट बीमारियां जो होती हैं वो जल्दी ठीक भी हो जाती हैं, काफ़ी लंबा समय नहीं लगता है उनके Treatment में, उनके इलाज में। वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसी बीमारियां भी होती हैं जो कि अचानक से उत्पन्न नहीं होती हैं, वो धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता मरीज के शरीर में उत्पन्न होती हैं और काफ़ी लंबे समय के बाद हमें मरीज में वो बीमारी देखने को मिलता है, उसे हम क्रोनिक कंडीशन कहते हैं। और क्रोनिक कंडीशन का जो इलाज होता है, जो क्रोनिक बीमारियों का जो इलाज होता है, वो इलाज भी जल्दी नहीं होता है, पेशेंट जल्दी ठीक नहीं होता है, पेशेंट की रिकवरी में भी काफ़ी लंबा समय लगता है, यानी कि इलाज काफ़ी लंबा होता है। किसी किसी केस में तो पेशेंट ठीक भी नहीं होता है, इसे हम क्रोनिक कंडीशन कहते हैं। तो Psoriasis भी एक क्रोनिक कंडीशन है। ऐसा नहीं है कि आप रात में सोएं सब कुछ ठीक है, अगले दिन आपको Psoriasis हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। Psoriasis जो हमारा है ये एक ऑटो इम्यून डिजीज है। अब इस ऑटो इम्यून को समझिए कि ये क्या होता है। देखिए, हमारे शरीर के अंदर एक ऐसा संरचना है जो कि हमारे शरीर की रक्षा करता है अलग-अलग बीमारियों से। बाहर से अगर कोई बैक्टीरिया या किसी भी तरह का कोई वायरस वगैरह हमारे शरीर पर अटैक कर रहा है तो हमारा वो संरचना उस चीज़ से हमें बचाता है। उस संरचना को हम मेडिकल टर्म में इम्यून सिस्टम कहते हैं। जैसे हमारे देश के बॉर्डर पे पे सैनिक हैं, हमारा आर्म्ड फोर्स है, वो हमारे देश, हमारे भारत को बचाता है। बिल्कुल उसी तरीके से हमारे शरीर के अंदर भी एक संरचना है, एक डिफेंस मैकेनिज्म है जो कि हमारे शरीर को बाहरी अलग-अलग चीज़ों से बचाता है, अलग-अलग बीमारियों से बचाता है, वो हमारा रक्षा करता है, तो उसे हम इम्यून सिस्टम कहते हैं। पर किसी कारणवश अगर वो इम्यून सिस्टम हमारे ही शरीर में घाटा करने लगे, हमारे ही शरीर के अलग-अलग सेल्स को, अलग-अलग ऑर्गन्स को, अलग-अलग फंक्शंस को वो डिस्टर्ब करने लगे, तो उसे हम ऑटो इम्यून डिजीज़ कहते हैं। यानी कि हमारा जो डिफेंस मैकेनिज्म था, ऐसा संरचना जो कि हमारा रक्षा कर रहा था, अब वही हमारा दुश्मन बन जाता है, उसे हम ऑटो इम्यून डिजीज़ कहते हैं। तो Psoriasis भी एक ऑटो इम्यून डिजीज़ ही है, ठीक है। इसमें क्या होता है, पेशेंट के स्किन के ऊपर में रेड पैचेस या अलग अलग कलर के पैचेस जमा हो जाते हैं और वो बहुत खुजली करता है, बिल्कुल स्केली एकदम चपरे जैसा लगता है और वो बहुत ही खुजली करता है। कुछ ऐसा हमें विजुअलाइज होता है, दिखता है पेशेंट के स्किन पर। और ये कॉमनली उस जगह पर होता है जहाँ पर हड्डी है, जहाँ पे आप हड्डी को फील कर सकते हैं ऊपर में, जैसे आपके सर पे हो सकता है, आपके घुटनों पे हो सकता है। तो इस तरीके का जो भी स्ट्रक्चर है हमारे हमारे शरीर में, जहाँ भी आप हड्डी को फील कर सकते हैं, वहाँ पर ये सामान्यतः देखा जाता है। उसमें भी सबसे कॉमन हमारे सर पे होता है, जिसे हम scalp Psoriasis कहते हैं। ये बहुत कॉमन हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और इसका कोई एज फैक्टर नहीं है कि ये किसी पर्टिकुलर एज में होगा, ये ओल्ड एज में होगा या ये एडल्ट में होगा। ये जो Psoriasis बीमारी है ये कभी भी किसी भी एज में हो सकता है, इसका एज से कोई लेना देना बिल्कुल भी नहीं है। ये कॉमनली और ज़्यादा ट्रिगर होता है ठंडे के मौसम में, जब पूरा स्किन ड्राई हो जाता है उस समय ये Psoriasis और ज़्यादा ट्रिगर होता है। इसके कारण के बारे में बात करें कि ये Psoriasis क्यों होता है, तो इसके इसका सबसे प्रमुख और सबसे बड़ा कारण है जेनेटिक और फैमिली हिस्ट्री। अगर आपके परिवार में पहले किसी को ये Psoriasis रहा है तो ये आपके परिवार में आगे बढ़ने का पूरा का पूरा खतरा है। जेनेटिक और फैमिली हिस्ट्री बहुत बड़ा इसका कारण है। दूसरा कारण है एलर्जिक रिएक्शन। किसी तरह के एलर्जिक रिएक्शन के कारण भी ये Psoriasis हो सकता है। तीसरा है इन्फेक्शन, स्पेशली स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन के कारण Psoriasis देखने को मिल सकता है। अगला है स्मोकिंग या फिर अल्कोहलिज्म, स्मोकिंग या फिर अल्कोहल एडिक्शन है तो उस कारण से भी Psoriasis दिख सकता है, बट ये बहुत रेयर है। इसके अलावा कुछ ड्रग के रिएक्शन के कारण, कुछ ड्रग मेडिकेशन के कारण भी हमें Psoriasis देखने को मिल सकता है, जैसे हाई ब्लड प्रेशर के दवा के रिएक्शन के कारण देखने को मिल सकता है, या फिर बहुत कॉमन है एंटी मलेरियल या फिर एंटी डायरियल ड्रग। अब आगे बात करते हैं कि Psoriasis के पेशेंट में हमें क्या-क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। तो लक्षण में सबसे पहला तो आपको स्किन पर रैशेज मिलेगा और वो रैश अलग-अलग कलर का हो सकता है। जरूरी नहीं है कि अगर आपके पास पांच पेशेंट हैं तो पांचों के रैशेज का कलर सेम ही हो, थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है। इसके अलावा जो पेशेंट का, जो हमारे मरीज का चमड़ा होगा, स्किन होगा, बहुत सूखा रहेगा, बहुत ड्राई चमड़ा रहेगा और उसमें हल्का क्रैक टाइप का भी आपको फील होगा। इसके बाद जहाँ पे भी Psoriasis का रैशेज है वहाँ से ब्लीडिंग हो सकता है, वहाँ पे इचिंग, बहुत ज़्यादा खुजली होगा, पेशेंट बहुत ज़्यादा खुजली करेगा वहाँ पे, वहाँ पे बर्निंग सेंसेशन, जलन टाइप का, जलन जैसा वहाँ पे सेंसेशन होगा पेशेंट को। और वो जो रैशेज वगैरह होंगे वो साइक्लिक वे फॉलो करेगा, यानी कि अगर एक रैश आपके मरीज़ के चमड़े पर आ रहा है तो ऐसा नहीं कि वो हमेशा वही रहेगा, वो क्या होगा कुछ दिनों बाद हो सकता है कि वो झड़ जाए और दोबारा से एक नया रैश का फॉर्मेशन हो जाए। तो इस तरीके से एक साइक्लिक मैनर फॉलो करता है।
इसके बाद वहाँ दर्द भी हो सकता है। और अगर Psoriasis का Treatment ना हो, इसका इलाज ना हो, तो आगे चल के ये कॉम्प्लिकेट करके एक नया बीमारी के रूप में आ जाएगा जिसे हम psoriatic Arthritis कहते हैं, जिसमें आपके जोड़ों में, आपके शरीर के जितने ज्वाइंट्स हैं उस सारे ज्वाइंट्स पर दर्द होना शुरू हो जाएगा, उसे हम psoriatic Arthritis कहते हैं। तो ये कुछ क्लिनिकल फीचर्स, ये कुछ लक्षण हैं जो कि हमें Psoriasis के पेशेंट में देखने को मिलते हैं। और एक बात, Psoriasis और एक्जिमा ये दोनों बहुत ही मिलता जुलता है, सिम्टम्स बहुत कॉमन होते हैं, पर ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट है। Psoriasis एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है, इसका इलाज नहीं है, इससे हम कंट्रोल कर सकते हैं, पर इसे 100% रिकवर करना मुश्किल है। But at the same time eczema को हम बिल्कुल नॉर्मल रिकवर कर सकते हैं 100%, ठीक है। तो ये बात हुई लक्षण के बारे में। अब आगे बात करते हैं कि Psoriasis के पेशेंट में हम ये कैसे कंफर्म करेंगे कि वो Psoriasis ही है। तो सबसे पहला जो सबसे मेन मेथड है वो है क्लिनिकल एग्जामिनेशन। जो भी डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, जो भी डॉक्टर हैं, वो क्या करते हैं कि पेशेंट के जितने भी लक्षण हैं और जो डॉक्टर देख पा रहे हैं पेशेंट के शरीर पर जो रैशेज़, उन सभी रैशेज़ को देखकर पेशेंट के सारे लक्षणों को ध्यान में ध्यान में रखते हुए वो इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि ये Psoriasis है। इसके अलावा अगर हमें कुछ टेस्ट वगैरह के बारे में बात करें तो इसमें हम स्किन स्क्रैप टेस्ट कराते हैं फंगस के लिए, इसमें हम स्किन पर चेक करते हैं कि कोई फंगल इन्फेक्शन तो नहीं है। उसके बाद बहुत रेयर केसेस में हम स्किन बायोप्सी भी करते हैं, स्किन को माइक्रोस्कोप पर देखते हैं कि क्या उसमें स्ट्रक्चर हमें विजुअलाइज हो रहा है, क्या दिख रहा है। इसके अलावा बेसिक रूटीन टेस्ट कराते हैं हम ब्लड का, और T L C, D L C, leucocyte count check करते हैं, उससे हमें एलर्जिक रिएक्शंस के बारे में पता चल जाता है। ई एस आर चेक करते हैं, ये सारा हमारा एलर्जिक रिएक्शंस को बता सकता है। तो इन सभी चीज़ों के बाद हम ये कंफर्म कर सकते हैं कि हमारे मरीज़ को Psoriasis ही है। अब इसके कॉम्प्लिकेशन के बारे में बात करें कि अगर Psoriasis का Treatment ना हो तो आगे चलकर ये कौन-कौन से नई बीमारियों में उत्पन्न हो सकता है। तो एक तो मैंने बताया आपको psoriatic Arthritis सबसे कॉमन यही है। इसके अलावा आपके स्किन का कलर चेंज हो सकता है, स्किन डिसपिगमेंटेशन हो सकता है, ठीक है। तो ये दो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है। या फिर आंखों में भी प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत सारे पेशेंट्स में देखने को मिलता है हमें ऐसा कि Psoriasis के कारण अगर उसका इलाज ना हो तो वो आगे चलकर आंखों में कठिनाई होना शुरू हो जाता है। अब इसके Treatment के बारे में बात करते हैं तो Treatment इसका ऐसा है कि Psoriasis का 100% रिकवरी इज़ नॉट पॉसिबल। आप Psoriasis के मरीज़ को 100% वापस पहले जैसा रिकवर नहीं कर सकते हैं। आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं, आप उसे Symptoms को कम कर सकते हैं। तो उसको कम करने के लिए स्टेरॉयड क्रीम्स वगैरह हम ऑइंटमेंट्स वगैरह प्रिस्क्राइब करते हैं पेशेंट को। उसके बाद आ, हर पेशेंट के अकॉर्डिंग दवाइयाँ भी चेंज होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई बंदा है उस पर कुछ दवाइयाँ सूट कर रही हैं तो सेम दवाई अगले Psoriasis पेशेंट पर भी सूट करे। ये पेशेंट टू पेशेंट बहुत ज़्यादा डिफर करता है, ठीक है। इसकी दवाइयाँ ऑफकोर्स अवेलेबल हैं हमारे पास। इसमें हम इम्यून सिस्टम को हम सप्रेस करते हैं, उसकी दवाइयाँ देते हैं ताकि जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो हमारे ही बॉडी पर, हमारे ही सेल पर प्रभाव ना करे, एक निगेटिव प्रभाव ना करे।
ठीक है, तो इसका ये Treatment का प्रोटोकॉल रहा। अगर आपको इसके बारे में और डिटेल में जानना है, इसके Treatment के बारे में खासकर, तो आप बताइएगा, मैं इसके Treatment पर एक स्पेसिफिक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं सिर्फ Treatment के बारे में ही बात करूंगा Psoriasis के। इसमें एक चीज़ ध्यान रखना होता है कि आ, कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि Psoriasis के पेशेंट में Psoriasis को और ट्रिगर कर देती हैं, तो कोशिश करना है कि उन चीज़ों से दूर रहने का। ठीक है, तो ये हुआ डिस्कशन हमारा Psoriasis पे। अगर कोई भी डाउट हो तो पूछिएगा कमेंट सेक्शन में या फिर इंस्टा पर हमें डीएम कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then be happy and be safe.